नमस्कार साथियों, इस वीडियो के माध्यम से आपको एक मानक अक्षांश वाला शंकु प्रक्षेप की रचना सिखाई जाएगी। तो इसमें शंकु प्रक्षेप की, इस वीडियो के माध्यम से शंकु प्रक्षेप की गणना, शंकु प्रक्षेप कैसे बनाया जाता है, शंकु प्रक्षेप की विशेषता क्या है और साथ साथ ही शंकु प्रक्षेप का उपयोग क्या है वो इस वीडियो के माध्यम से बताया जाएगा। इसलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखते रहिएगा। तो चले, इसमें एक क्वेश्चन दिया गया है, आरएफ एक अनुपात एक सौ पचास करोड़ मापनी पर एक मानक अक्षांश वाला शंकु प्रक्षेप की रचना कीजिए जिसका प्रधान अक्षांश यानी स्टैंडर्ड parallel एसपी बोला जाता है 45 डिग्री नॉर्थ है। प्रक्षेप का विस्तार, प्रक्षेप का एक्सटेंशन है जीरो डिग्री नॉर्थ से पचहत्तर डिग्री नॉर्थ, यानी जीरो डिग्री उत्तरी अक्षांश से पचहत्तर डिग्री उत्तरी अक्षांश है। वह साठ डिग्री पूर्वी देशांतर से साठ डिग्री पश्चिमी देशांतर है और इसमें अंतराल यानी कि पंद्रह डिग्री है, यानी इंटरवल इसमें पंद्रह डिग्री दिया गया है। इस प्रक्षेप का निर्माण हम आलेखी विधि द्वारा ग्राफिकल मेथड से करेंगे और इसमें यहाँ आरएफ लिख दिया गया है जो क्वेश्चन में दिया गया है, इंटरवल यानी अंतराल पंद्रह डिग्री, स्टैंडर्ड parallel पैंतालीस डिग्री यानी मानक जो ये प्रधान अक्षांश है इसको बोला जाता है स्टैंडर्ड parallel, ये पैंतालीस डिग्री है। इसको देखिए आप, इसमें क्या है, मानक अक्षांश क्या होता है, ये मान लीजिए पर ये ग्लोब है और हमें शंकु प्रक्षेप बनाना है तो हम कोई कागज का शंकु बनाकर इसको पहना देते हैं और जो शंकु ग्लोब के यहाँ टच हो रहा है, टच हो रहा है ना, तो तो ये है पैंतालीस डिग्री पर टच हो रहा है मान लीजिए, या चालीस पर हो रहा है या बीस पर हो रहा है, कितने पर हो रहा है, तो वो कहलाता है स्टैंडर्ड parallel, यानी कि प्रधान अक्षांश यानी मुख्य अक्षांश एसपी स्टैंडर्ड parallel वो कहलाता है। ये स्टैंडर्ड प्रधान प्रधान अक्षांश या स्टैंडर्ड parallel आपके समझ में आ गया होगा। जहां जो ग्लोब है और शंकु इस पर पहनाया गया है, जहां टच होता है पूर्ण रूप रूपेण वो कहलाता है स्टैंडर्ड parallel प्रधान अक्षांश। तो ये हो गया, यह पैंतालीस डिग्री दिया गया है और इसमें एक्सटेंशन का मतलब होता है विस्तार, विस्तार दे रखा है, ये बताया विस्तार जीरो डिग्री उत्तरी अक्षांश से पचहत्तर डिग्री उत्तरी अक्षांश तक और साठ डिग्री पश्चिम से साठ डिग्री पूर्वी तक इसका विस्तार दे, दे रखा है। अब निकालते हैं आर। आर होता है radius, radius of reduce earth, यानी अर्थात घटाए गए वृत्त का अर्धव्यास है। ये सूत्र दिया है, पृथ्वी का वास्तविक अर्धव्यास है, उसमें जो आर एफ दिया होता है, आर एफ का हर, यह तो होता है अंश और ये होता है हर। दिए गए आर एफ का हर का भाग दे, देने पर हम कैलकुलेट करते हैं तो ये आता है चार दशमलव दो तीन सेंटीमीटर। अब इसके आधार पर हम ये प्रक्षेप है वो बनाएंगे। स्केल लीजिए, जो अभी आर प्राप्त हुआ है तो इसकी एक लाइन खींच दीजिएगा। मैं खींच रहा हूं यहां से, मैंने ये खींच दी है और इसका नाम लिख दिया मैंने ए और बी। अब प्रकार यानी डिवाइडर लीजिए और एक को केंद्र मानकर प्रकार खोलना है ए से बी तक, और एक चतुर्थांश यानी वर्थ वन फोर्थ जो वृत्त होता है, सर्किल होता है, वो बनाना है, जैसा कि चित्र में देख रहे हैं। अब आपको एक चांदा लेना है यानी डी लेना है और अंतराल कितना है, पंद्रह डिग्री का। अंतराल पंद्रह का था, पंद्रह पर बिंदु लगा दीजिएगा। और जो एस पी स्टैंडर्ड parallel जो मानक अक्षांश या प्रधान अक्षांश था पैंतालीस डिग्री, उस पर चिन्हित कर दीजिएगा और साथ में एक नब्बे डिग्री पर भी लगते हाथ चिन्हित कर दीजिएगा। अब लाइनें खींच दीजिएगा इस प्रकार, ये पंद्रह डिग्री वाला और ये जो मानक अक्षांश, प्रधान अक्षांश या standard parallel है उसको भी इस पर अंकित कर दीजिएगा। अब इस पर नाम अंकित कर दीजिएगा ए बी सी, ये मान लीजिए डी, ये होगा ई। जो standard parallel वाली जो पैंतालीस डिग्री वाली थी ना, ये इसके ऊपर आपको एक लंब खींचना है। लंब का मतलब होता है नब्बे डिग्री का कोण बनाना है। ई ए ई रेखा पर, ए ई रेखा पर मैंने चांदा इस प्रकार रख दिया है, आप देख रहे पा रहे होंगे। स्पर्श रेखा डालनी है। ये नब्बे डिग्री पर मैंने अंकन कर दिया, आप देख पा रहे होंगे इस प्रकार। और इस रेखा को आगे बढ़ाना है, जो ऐसी रेखा है उसको आगे बढ़ाना है, आगे बढ़ा बढ़ाना है इस प्रकार।
और इसी के साथ जो ये 90 डिग्री का स्पर्श रेखा खींची थी, ये इसको भी आगे इस प्रकार काटना है। और यहाँ बिंदु अंकित कर दीजिएगा एफ। तो इस प्रकार ये आधार चित्र बन गया। आधार चित्र के आधार पर हम बनाएंगे शंकु प्रक्षेप एक मानक वाला। इसके लिए कोई भी एक लाइन ड्रा कीजिएगा, जैसा कि यहाँ इसको मैंने एक्स लिखा है, इसको पी लिख दीजिएगा, ठीक रहेगा। पोलर तो मैंने पी कर दिया है। अब आधार चित्र में जो मानक अक्षांश की दूरी है, इस पर हमने 90 डिग्री का कोण बनाया था। ई और एफ प्रकार खोलना है, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे। ई और एफ जितना मैंने प्रकार यहाँ देखिए खोल लिए गए। अब प्रकार को पी बिंदु पर पोलर पर रख लीजिएगा और दोनों तरफ ये मानक अक्षांश है उसको निर्मित कीजिएगा। पुनः प्रकार को जो बी और डी है, जो अंतराल दे रखा है ना पंद्रह पंद्रह डिग्री का, उतना खोल दीजिएगा, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे। अब ये 45 डिग्री मानक अक्षांश है, स्टैंडर्ड parallel है, इससे ऊपर 45 से ऊपर 15 जोड़ेंगे 60, 60 से ऊपर 75, तो हमारा विस्तार इतना ही था ना ऊपर तक। और नीचे आप ये 45 है, 45 से नीचे 30, 30 से नीचे 15 और 15 से नीचे 0, क्योंकि हमारा विस्तार आप देख पा रहे होंगे विस्तार 0 से 75 डिग्री नॉर्थ में था, तो हमने ये चाप मार लिए। अब आपको प्रकार लेना है, पी को केंद्र मानकर प्रकार को खोलना है। जो पहला चाप है ना 75 वाला, इसको इतना और इस पर जो है अक्षांश वृत्त है 75 डिग्री वाला निर्मित कर देना है, जैसा कि मैं कर रहा हूं। अगला ये 60 वाला है, 60 जितना खोलना है और आपको इस प्रकार 60 डिग्री अक्षांश वृत्त वो निर्मित कर देना है। इसी प्रकार ये अन्य अक्षांश वृत्त है वो बनाएंगे। इस प्रकार जो सभी अक्षांश वृत्त है वो एक एक करके आराम से सही तरीके से बनाएंगे।
इस प्रकार आप भी बना सकते हैं बड़ी आसानी से। जो नीचे वाली एक्स्ट्रा लाइन है इसको मिटा देना है। अब आधार चित्र में थोड़ा सा वापस चलिएगा। प्रकार को बीडी जितना यानी अंतराल जितना खोलना है और जो यहाँ दिया गया ए को केंद्र मानकर एक चतुर्थांश बनाना है, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे मैंने बना दिया है। और इस पर एक लंब डालना हो, लंब डालना है वो ए बी के समांतर, जो ए बी रेखा है इसी के समांतर यहाँ ए सी पर एक लंब डालना है इस प्रकार। और इसका नाम क्यू और आर मैं लिख रहा हूं, क्यू आर। तो अब आपको एक चाप प्रकार खोलना है क्यू आर जितना। आप देख पा रहे होंगे मैंने क्यू आर जितना प्रकार खोल लिया है। और इससे हम देशांतर लाइनें बनाएंगे। तो ये जो मानक अक्षांश मान लीजिए प्रधान अक्षांश है, इसके ऊपर ईस्ट और वेस्ट में दोनों तरफ 60 डिग्री तक विस्तार था, तो इसमें ये 15-15 के चाप मारेंगे, 15, 30, 45 और 60। इसी प्रकार इसमें भी 15, 30, 45 और 60 ये चाप बना देंगे। अब स्केल की सहायता से P, जो P बिंदु है और जो ये बाहर वाला चाप है इसको मिलाइए इस प्रकार। दूसरी दिशा में भी इसी प्रकार आपको चाप मिलाना है। जो एक्स्ट्रा लाइन है वो मिटा दीजिएगा। आप, आप चाहें तो जो ये एक्स्ट्रा लाइन मिटाने के बाद इसको बोल्ड कर सकते हैं, बाकी के जो अक्षांश है। इस प्रकार मैंने सभी अक्षांश रेखाएं बना दी है। अब जो शेष बची देशांतर रेखाएं उनको भी लगते हाथ बना दीजिए। इसके लिए आपको P बिंदु और जो ये चाप काटे हैं उनको मिलाना है। P बिंदु पर रख दिया और यहाँ चाप है उनको एक सीध मिलाना है और फिर आराम से इस प्रकार आपको बिना किसी झिझक के मिला देना है। इस प्रकार मिलाते जाइए। इस प्रकार मैंने सभी देशांतर जो लाइन है वो बना दी है। अब इसमें नामांकन कर देते हैं।
तो मैंने यहाँ स्टैंडर्ड parallel मानक अक्षांश या प्रधान अक्षांश सेंट्रल मेरिडियन यानी ग्रीनविच रेखा है वो अंकित कर दी है। लगते हाथ विस्तार भी लिख देते हैं। ये जीरो डिग्री, पंद्रह डिग्री, तीस डिग्री, पैंतालीस डिग्री और साठ डिग्री ईस्ट। इसी प्रकार ये हो गया साठ डिग्री वेस्ट। इस प्रकार अक्षांश वृत्त के लिए जीरो डिग्री, पंद्रह डिग्री, तीस डिग्री, पैंतालीस डिग्री जो मानक अक्षांश है, स्टैंडर्ड parallel है, ये साठ डिग्री और ये पचहत्तर डिग्री। हमारा विस्तार इतना ही था। इस तरफ भी जीरो, पंद्रह, तीस, पैंतालीस, साठ और पचहत्तर डिग्री। इसको ये एन लिख देते हैं नॉर्थ, ये भी नॉर्थ। तो इस प्रकार हमारा ये प्रक्षेप है वो आसानी से तैयार हो गया। अब मैं इस प्रक्षेप की विशेषता बता रहा हूं, गुण बता रहा हूं। सभी अक्षांश के समांतर वृत्तों में चाप होते हैं तथा उनके बीच दूरी बराबर होती है। सभी जो देशांतर रेखाएं सीधी होती है जो दूर पर मिल जाती हुई, पोलर पर मिलती हुई है ना, यामोत्तर समांतर को समकोण पर काटती है। समकोण पर काट रही है ना सभी। सभी यामोत्तर यानी देशांतर की मापनी सही होती है, अर्थात यामोत्तरों पर सारी दूरियां सही होती है। एक वृत्त का चाप ध्रुव को दर्शाता है। मानक समांतर पर मापनी शुद्ध होती है, जो है ना स्टैंडर्ड parallel है, या मापनी एकदम शुद्ध होती है। लेकिन इससे दूर इस तरफ या दोनों तरफ ये विकृत हो जाती है, यानी मिस्टेक आने लगती है। ये प्रक्षेप न तो समक्षेत्र है न यथाकृतिक प्रक्षेप। अब हम इसका उपयोग देखते हैं, क्या उपयोग है। सामान्यतः इस प्रक्षेप का उपयोग मध्य अक्षांश क्षेत्रों के लिए सीमित अक्षांशीय तथा बड़े देशांतर देशांतरीय विस्तार के मानचित्रण के लिए किया जाता है। यानी इस पर जो आसपास बसे हुए देश है उनके लिए ये ज्यादा उपयोगी है। इस प्रक्षेप के द्वारा स्टैंडर्ड parallel यानी मानक अक्षांश के साथ पूर्व से पश्चिम दिशा में लंबी जो संकरी पट्टी को शुद्ध रूप से प्रदर्शित किया जाता है, ठीक है, आसपास वाले ना ये, इसको शुद्ध रूप से प्रदर्शित किया जाता है। मानक अक्षांशों की दिशा का उपयोग रेलवे लाइन, सड़कों, संकीर्ण नदियों, घाटियों तथा अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं को प्रदर्शित करने में भी किया जाता है। यह प्रक्षेप कैनेडियन प्रशांत rail line, trans Siberian rail line और कनाडा और संयुक्त राज्य अमेरिका के मध्य अंतर्राष्ट्रीय सीमा तथा नर्मदा घाटी को प्रदर्शित करने के लिए सबसे बढ़िया है। तो इस प्रकार हमने इस प्रक्षेप में गणना करनी सीखी, प्रक्षेप बनाना सीखा और इसका गुण, विशेषता और उपयोग हमने सीखा। वीडियो आपको पसंद आ रहा है तो लाइक ज़रूर कीजिए, अपने साथियों के साथ भी शेयर कीजिए क्योंकि उन्हें भी लाभ मिल सके। और इस चैनल पर नए हैं और इस प्रकार के वीडियो पाना चाहते हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मेरा दावा है कि आपको भी लाभ होगा। वीडियो देखने के लिए और अपना कीमती समय हमें देने के लिए बहुत बहुत ही धन्यवाद।